हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं bjp के राष्ट्रीय सचिव कौशाम्बी से लोकसभा सांसद Vinod Sonkar जी। सर, अगर आज बात करें तो केंद्रीय बजट पेश हुआ है, किस तरीके से इस बजट को देखते हैं? खासतौर से अगर बात करें तो गंगा किनारे जो ऑर्गेनिक फार्मिंग की बात हुई है।
निश्चित रूप से अब बजट किसानों को आय को दुगना करने वाला, ऑर्गेनिक खेती को बढ़ावा देने वाला और साथ ही साथ रोजगार को भी बढ़ावा देने वाला है। अगर आप बात करें गंगा किनारे खेती की तो ऑर्गेनिक खेती से निश्चित रूप से Uttar Pradesh को एक बहुत बड़ा लाभ इससे होने जा रहा है। और युवाओं के रोजगार की बात किया जाए तो जिस तरह से सरकार ने चिन्हित किया है कि गाड़ियों की एज, इलेक्ट्रॉनिक गुड्स की एज निर्धारित करके स्क्रैप पॉलिसी के माध्यम उनको डिस्ट्रॉय करने की, तो आगे चल के मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री बहुत बड़ी मात्रा में इस देश में लगने वाली है।
सर, अगर बात करें तो खासतौर से कांग्रेस के नेताओं की, वो लगातार ये कह रहे हैं कि इस बजट में किसी भी वर्ग के लिए कुछ नहीं रहा है। राहुल गांधी ने ट्वीट किया है कि ना तो सैलरीड पर्सन के लिए कुछ है, ना तो छात्रों के लिए कुछ है, ना ही उद्योग के लिए कुछ है। तो इस तरीके से उन्होंने एक, एक लंबी लिस्ट पोस्ट की है जिसमें कहा गया है कि कुछ नहीं किया गया इस बजट के अनुसार।
देखिए, विपक्ष एक औपचारिकता भी निभा रहा है विरोध का, कि विरोध है तो विपक्ष है तो विरोध करेगा। उनको नहीं मालूम कि बजट में पहली लाइन में एक लाइन जो बोला गया है, जो राज्य कर्मचारी हैं उनकी पेंशन स्कीम पहले केंद्र की योजनाओं से अलग थी। पहले केंद्र चौदह परसेंट कंट्रीब्यूट करता था, स्टेट दस परसेंट था, उसको दस चौदह परसेंट किया गया, तो राज्य कर्मचारियों को सीधे केंद्रीय कर्मचारियों के बराबर लाने का काम किया गया है। इसलिए राहुल गांधी को कहिए थोड़ा सा भी बजट को ठीक से पढ़ लें, अभी डिबेट होगा तो बोलना पड़ेगा, ऐसा कुछ ना बोलें जो देश की जनता उन पर हंसे।
सर, एक आखिरी सवाल है, चूंकि पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव है, कई सारे लोग इसको चुनाव के राज्यों से भी जोड़कर देख रहे हैं, तो इन तमाम सारे राज्यों में किस तरीके से आप इस बजट के प्रभाव को देख रहे हैं?
देखिए, ये देश का केंद्रीय बजट है, किसी प्रदेश का बजट नहीं है, लेकिन अगर ध्यान से देखा जाए तो Uttar Pradesh को इससे बड़ा लाभ मिलने वाला है, क्योंकि Uttar Pradesh में माँ गंगा जो है बिजनौर से लेकर बलिया तक लगभग साढ़े सात सौ किलोमीटर है। उस क्षेत्र में हजारों गांव पड़ते हैं जहाँ पे ऑर्गेनिक खेती को बढ़ावा मिलेगा तो किसान की आय भी बढ़ेगी और उससे युवाओं को रोजगार का भी अवसर मिलेगा।
शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। तो यह हैं bjp के राष्ट्रीय सचिव और कौशाम्बी से लोकसभा सांसद Vinod Sonkar, जिनका कहना है कि इस बजट से सभी लोगों को फायदा होगा और खासतौर से राहुल गांधी को यह बजट पढ़ना चाहिए, तब विरोध करना चाहिए, जिससे कि उनको पता चल सके इस बजट से सबके लिए सबके हित में काम किया गया है। कृष्ण कपिल सोलंकी के साथ अविनाश तिवारी, ABP Ganga, दिल्ली।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।